सिंडेगा में बिजली विभाग किये कैसी कर्दस्ताने सामने आई है इसे सुनकर आप भी हैराम रहे जाएंगे जिस गाँ में बिजली की तारही नहीं खुझडी जहां लोगों ने आस तक बिजली के दर्शन भी नहीं किये वहां के ग्रामिनों को भी बिजली बिभाग ने लंबे चौड़े बिजली के बिल प्रूश दिये अब बिना बिजली जलाए हजारों रुपे के बिल आ जाए तो ग्रामिन परशान होंगे ही दरसल सिंडेगा के बानू प्रखंड के स्वोई पंचायत एला पत्रा तोली गाउं में अजादी के बाद आज तक बिजली का कनेक्शन नहीं पहुचा ले गाउं के लोग बिजली के बिना जीवन बिता रहे हैं इसके बावजूद गाउं के ग्रामिनों के नाम से बिजली बिभाग ने हजारों रुपे के बिल भेश दिये अब ग्रामिन ये सोच कर परिशान है क्यों उन्होंने बिजली का उपियोग किया ही नहीं तो बिजली का विझ्ली की स्विचित लगे बोट समा डिये गया लना तो गाउध में बिजली की तार पहुंची ना कभी ज़ी जला कुछ साल पहले भी ग्रामिनों को बिजली काảng हथा उस वक्प घामंट बिजली विभाग को आविलन देकर बिल को बन कर रहे थे लेकिन फिर से हजादों का बिल ग्रामीनों के लिए आज परिसानी का सबब बन गया है हम लोगा जगा में बिजली नहीं है पोल खुटा नहीं है वायर नहीं है और बिल बिजली बिल आया है प्राफ्ट हुआ आपको प्राफ्ट हुआ आपको गरामसवा का सची द्वारा जी कभी भी नहीं घर में मिटर उटर भी डाल दिया कुछ किया एक वह परस पेहले मिला था दब डूल के अखले इंदो घर लाए थे आप लोग जैए विर बोड घर लाए थे एक लाए थे लिए तो आप लोग्ट में पॉल आफि तारवढ खिचा ग्या थे किितना साल पहले अपने समस्या प्रखंट प्रमुख से मिलकर सामने रखिया जिस पर प्रखंट प्रमुख ने कहा है कि ये गलत है इस तरह बेवज़ा बिल भेज कर विभाग ग्रामिनों को परिशान कर रहा है उन्हें कि विभाग बिल बंकरें नहीं तो डलबल के साथ ये विभाग चाहेंगे कुछ दिन पहले सोईपंचत के गरमेंड मेरे उफिस में आये हुए थे उन्हों विजली के विशह में एक दो बातें जो जरूरी थी उन्होंने बताई कि विजली विभाग इला पत्रटूली वाले गरमिनों को जिनके पास ना विजली का तार है ना विजली से संबांदित और कोई अन्याचीजें तिस पर भी उनका विजली बिल लगातर आता जा रहा है औ और किसी किसी का इतना ज्यादा आ गया कि 30,000 से पार ये विजली विभाग को पहले भी सुचना दी गई है लिकिन इन पर कोई करवई नहीं करते दिख रहे हैं कोई भी बड़े पदादिकारी जिससे जो लाभुक लाभ होना चाहिए वे लाभुक ना लाभ ले करके ये बह बेड़िप एक ब्यक्ति का नई है ऐसा समासिया कई ब्यक्तियों के साथ हो रहा है ना तो बिजली का बौर्ढ है न बिजली मीटर है तिस पर भी उनके यहां बिजली का बिल भुकतानहितू आए दिन आते दीख रहा है ऐसी परिस्चिती में विभाग के साथ मिल कर जन और जिन्वीन काम का जिन्वीन फल भी दिखना चाहिए और जिनके पास अभी बिजली का कोई तार नहीं है उनके पास जो बील आरा है उनको यत्था सिगर हटा देना चाहिए गौह में बिजली कनेक्शन नहीं फिर भी बिजली बिल पहुंच रहा है, ऐसे ने ग्रामी को परिशान होना लाजमी है, अब देखना दिल्चस्प होगा कि बिजली विभाग इस गलत फैमी को कैसे दूर करती है, इस गलती को कैसे सुधारती है, सिम्डेगा से संबाद आता अमन मिश्रा के साथ 99 न्यूस की बिरो रिपोर्ट